हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब तो यह है WSA9 Max Smart Watch और इस वाच की खास्यत है इसके डिस्पले और इसकी बिल्ड क्वाल्टी बहुत ही अमेजिंग है और आज इसका डिटेल रिवीवी होने वाला है वैसे बता दू कि एक फैशन वाच यह फिटनेस वाच नहीं है तो वाच में इस तरह का बॉक्स दिया गया है जहां पर WSA9 Max लेखा हो मिलता है और सिंपल से बॉक्स है बाकी यहां पर आपको चार कलर्स मिलने वाले गॉल्ड, ब्लैक, सिल्वर और ब्लू और मेरे पास है ब्लैक आप बॉक्स को उपन करते हैं तो यहां पर पैकेजिंग काफी बढ़ दीगी है, जिसमें QR कोट दिया गया है जो स कैन करके आप आपको डॉणलोड कर सकते हैं इसके बाद वालेष चााजिम लक मिल जाता है जिस पर रखकर वाच को चार्ज कर सकते हैं उसके बाद यह ही वट्छ आ पर इस तरह का सब्रेफ आए वाग्य सवाश कि तरफ और उन्रैप करते हैं तो देख सकते हैं विल्ड कौल्ट ही बहुत ही अमेजिंग है अर इसमें अपको श्ट्रैप के लिए और यहां पर watch आ जाएगी इस पर tap कर देना है और आसाने से watch pair हो जाएगी और इस watch की connectivity काफी बढ़ है कोई issue नहीं है लेकिन इसमें आपको single chip connectivity का feature नहीं मिलता है बलकि dual chip मिलती है तो आपको दो जगा पर pair करना पड़ेगा एक तो app में दूसरा setting में जाकर bluetooth में तभी आप कॉलिंग फीचर यूज़ कर पाएंगे और app के बात करें तो इसमें rd fit app का support दिया गया है जो की basic application है और आपको ठीक ठा इसके नीचे एक और button मिल जाती है और watch काफी slick है और दिखने में watch बहुत ही premium लगती है और इसमें metal case मिल जाता है और back में plastic मिल जाती है तो build quality बहुत ही शानदार है इसकी और polish वगर काफी अच्छी है तो दिखने में watch बहुत ही premium लगती है मतलब लगता है कि यह महंगी watch है और इस तरह का strap मिल जाता है जहां पर इस तरह आपको pattern दिया गया है जो कि दिखने में अच्छा लगता है और क्वाल्टी यहां पर आपको decent मिलती है हाला कि replaceable strap है तो आप चेंज भी कर सकते हैं और आपको काफी अच्छा चेंश मिल जाती है मार्केट में जो कि आप परणटी नहीं मिलती है तो अगर आप वाच को पानी में डालेंगे और वाच खराब जाएगी तो आपके पैसे वैश्ट हो सकते हैं तो पानी से दूर रखें बट के बारिश में आप इसको यूज कर सकते हैं चलो बात है इस वाच के सबसे अमेजिंग पार्ट पे जो की ह इसका डिस्प्ले और यहां पर आपको काफी बड़ी और काफी शांदार क्वालिटी की IPS डिस्प्ले मिले वाली है और इसका साइज लगबग 2 इंच तो काफी बड़ी डिस्प्ले है और इसमें 368 x 425 पिक्सल का रिजलुशन दिया गया है तो डिस्प्ले बिल्कुल क्रिस डिजिटल हाला कि है यह IPS डिस्प्ले बड़ यहां पर ओल्वस्वन डिस्प्ले का फिचर भी दिया गया है जो कि मुझे पसंद आया और बिजल के बात करें तो भाई देख सकते हैं और आपको फुल डिस्प्ले मिल जाती है और एक और अच्छी बात है यहां पर डिस्प् मिलता है जो कि मस लगता है इस वाच का रेश टुए भी काफी फास्ट और रिस्पॉनसीव है तो जैसी फैंड को डिस्प्ले ओन जाएगी और वापस लेगर जाएंगे डिस्प्ले ओफ हो जाएगी बाकि पाम आफ का फिचर भी दिया गया है तो इस तरह से करेंगे और ड नुडूड करके watch में लगा सकते हैं और इसमें आपको पर प्रकार के menu style मिल जाती है और कुछ इस तरह की styles दी गई है इसमें चलो बात करते हैं इस watch की features की तो चलते है इसे menu में तो सबसे पहले है आप पर messages में जाएंगे तो यहां से notification देख सकते हैं और इसमें English का support मिलता ह अए मिलता है उसके बाद आप कॉल जहाँ पर आपको कॉंटेक्स हो गया और इसमें आप साथिया कर सकते हैं यहां पर उसके बाद चलते हैं तो आपको काफी सारे मोस्ट चाहिए जिक सकते हैं जासे की सब्सक्राइब उसके बाद कैलरी किलियोमिटर यह सब डेटा दिख जाता है उसके बाद चलते हैं यहां पर स्लीप ट्रेकिंग उसके बाद मेजिक कंट्रोल और यहां से वॉल्यूम को कम और ज्यादा भी कर सकते हैं उसके बाद हार्ट रेट बिलड प्रेशर हो गया एस्पू टू बिलड फोर्कास्ट मिल जाता है जहां पर पाच दिन का वेदर देख सकते हैं और काफी अच्य से डीटल में जानकारी मिल जाती है उसके बाद चलते आप ब्रीध मोड जहांसे बृधिंग एसके बाद मोशनग्स के त्रइक हो गया ओर यहां पर किलिड़र का फिचर दिया गया है उसके बाद अलीपे और इस वाच में NFC का फीचर दिया गया है तो इस वाच के थूप पेमेंट कर सकते हैं बट यह इंडिया में रिसकी है उसके बाद यहाँ पर क्योर कोड हो गया है जिसको स्कैन करके आप डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर कैलकुलेटर का सपोर्ट द सकते हैं जोगी मुझे काफी सही लगा ऑसके बाद सेटिंग्स और यहां से मैंने स्टैस बाद बलेंट ऐसके सब्सक्रेश करते हैं दो नखके आप ल्लीटेश्य और यहां से मेंगश teeny वहां है और चास को कर सकते हैं इसके बाद स्क्रीन ऑफ टाइम जेश्चार हो गया उसके बाद वैब्रेशन हो गया और की डिफिनेशन में जाएंगे तो यहां से कुस्टमाइज कर सकते हैं और यहां पर दूबल क्लिक और दूसरा है लॉंग प्रेस उसके बाद यहां पर ड्रेन ऑफ का फिचर दिया गया है तो अगर बाकिसमें आपको एस का फिचर भी मिल जाता है जो कि इमरेजन से में काम आ सकता है और यह मुझे सही लगा उसके बाद पावर ओफ और अबाट कॉप्शन देया गया है तो यहीं सारे आपको फिचर मिल जाते हैं चुकि देखा जाए तो अच्छे खासे और अच्छे से व कॉल स्विच का फिचर भी दिया गया है लेकिन एक दिक्कत है जब कॉल आता है तो कॉलर का नेम निशो करता है नंबर शो करता है और यह एपडेट से फिक्स किया जा सकता है और स्पीकर के आवाज में आपनों को सुना देता हूँ तो स्पीकर काफी बढ़ हैं मिलता है और आराम से बात कर सकते हैं और बात करें स्वाच के युआई की तो यहां पर युआई आपको अच्छा मिलता है बट बहुत स्मूध नहीं है जाहिए की तो सीन्ट करणे के तो यहां पर इस एकैट करें पर यहां पर विजट इसके बाद से स्वाप करेंगे। तो यहां पर आपको shortcut features मिल जाते हैं जैसे कि activity उसके बाद weather हो गया और यहां पर add भी कर सकते हैं आपका जो favorite है उसके बाद display पर tap करके hold करेंगे तो यहां पर कोई भी option नहीं आता है और crown को rotate करके watch face को change कर सकते हैं बाकि press करेंगे तो menu में चले जाएंगे जहां पर आपको सार आपको आपको आराम से तीन दिन का battery backup मिल जाएगा जो कि अच्छा है और चार जोने में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि इसमें wireless charging का support दिया गया है और आप लोगों को पता है कि wireless charging थो होती है तो और बैटरी बैक अच्छा है इसका तो अब आते हैं वर्डिक पे क्या इस वाच को देना चाहिए या नहीं और इसका प्रैस कितना है तो भाई इसका प्रैस से 1,999 रुपे और प्रैस के कोडिंग काफी अच्छी वाच है बाकी याद है कि एक फैशन वाच ये फिटनेस वाच नहीं है तो अगर आप लोगों को फैशन के लिए लेना है तो ले सक तो यह कुछ कमी ये बाकि और अच्ही वाच है और अगर आप लेना है तो ले सकते हैं इसका लिंक आ इसक्रिप्स को कैसी लागी कमड़् बाक्वक्स में बता सकते हैं